अगर आप Tarot में, ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और इसी से ही रिलेटेड अगर कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। अब देखिए, अगर आप व्हाट्सएप करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि कॉल्स एट टाइम्स मिस हो जाती हैं, लेकिन व्हाट्सएप आप करते हैं तो आपको जवाब ज़रूर मिलता है। और अगर आपका Tarot ऑकल्ट में बहुत इंटरेस्ट है लेकिन अभी आप सीखने के मूड में नहीं हैं, आप मेरा फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेगी। और इन दोनों के ही लिंक्स यानी कि Tarot सर्टिफिकेशन और वेबिनार के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए जून 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि जून मंथ में आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, फाइनली अगेन जून मंथ में आप दोनों के बीच में क्या रह रहा है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, मून साइन हो या फिर सन साइन हो। तो चलिए जी देखते हैं कि जून मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। चलिए Sagittarius, आप लोगों के लिए देखें कि जून 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे 3 सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके पार्टनर की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं king of wands and stress stressful. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या फिर जून स्टार्टिंग में आप सरफेस लेवल के लिए यानी कि ऊपर ही ऊपर से काफ़ी एंथुजियास्टिकली, काफ़ी एक्साइटेड तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं। अगर कुछ एक्शन इनिशिएटिव्स पार्टनर के लिए, इस रिलेशनशिप के लिए लेने की ज़रूरत है, वो भी ले रहे हैं, लेकिन मन ही मन कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है, कोई चीज़ आपको परेशान कर रही है, किसी चीज़ को लेकर एक स्ट्रेस टेंशन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए इसके सब के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन यहाँ पे 6 ऑफ कॉइन्स रिवर्स का कार्ड कहता है आपको हो सकता है कि मिड जून में ऐसा लगे इस रिलेशनशिप में एक बैलेंस तरीके से चीज़ें नहीं हो रही हैं, आप दोनों में से कोई एक ज़्यादा दे रहे हैं और दूसरे जन ज़्यादा ले रहे हैं। और मैंने हमेशा कहा है Sagittarius, जब भी रिलेशनशिप्स में बैलेंस बिगड़ता है, प्रॉब्लम्स होनी शुरू हो जाती हैं, हम परेशान होते हैं। और स्टार्टिंग में ही इस चीज़ को चेक करके करेक्ट कर लें, यानी कि ये चीज़ ठीक हो सकती है, इसे ठीक कर लें, और अगर नहीं हो सकती तो हम विड्रॉ कर लें, let go कर दें रिलेशनशिप को, हम अपनी लाइफ में चीज़ों को आसान करते हैं। लेकिन जब इस डिसबैलेंस को हम नहीं समझ पाते हैं और फिर भी हम या तो ओवर देते रहते हैं या फिर लेते रहते हैं, तो फिर आगे चलकर बहुत परेशान होते हैं। और कहीं हो सकता है मिड जून में आपको इस चीज़ का एहसास हो रहा है कि बहुत ज़्यादा ऑन एंड ऑफ वाली एनर्जीज रह रही हैं, या तो आप हमेशा ही एक बेगिंग वाली एनर्जीज़ में होते हैं, यानी कि अपने पार्टनर को कन्विंस कर रहे हैं, या फिर अपने पार्टनर के लिए आप ज़्यादा कर रहे हैं और कहीं आप ज़्यादा गिविंग होते हैं या फिर आप रिसीविंग एंड पे होते हैं। ज़्यादा आपके लिए दिख रहा है कि एक पार्टनर को कन्विंस करने वाली एनर्जीज आपकी तरफ से रह रही हैं। अब कभी-कभी क्या होता है, बहुत अपफ्रंट होके लोग कर रहे होते हैं, कभी-कभी बहुत सटल लेवल पे ये चीज़ हो रही होती है, यानी कि हम ऐसा कर नहीं रहे होते हैं, बट या फिर मैं ऐसा कहूँगी कि हम अपने वर्ड से ऐसा नहीं कर रहे होते हैं, हम बोल कर नहीं उनको कन्विंस कर रहे होते हैं, लेकिन हमारी बॉडी लैंग्वेज, हमारे एक्शंस कहीं इसी एनर्जी को रिप्रेजेंट करते हैं। तो देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन कहीं आप एक ओवर कन्विंसिंग वाली एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं, आप ज़्यादा गिविंग वाली एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए बिल्कुल ही अलग तरीके की एक गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज में डिसबैलेंस रह सकता है। और देखिए जो भी हो रहा हो, कहीं डीपर लेवल के लिए वेस्टिंग टाइम का कार्ड कहता है। आपको इस चीज़ का एहसास हो सकता है कि भाई आप बहुत टाइम वेस्ट कर रहे हैं और कुछ कॉन्क्रीट इस रिलेशनशिप से मिलेगा नहीं, कुछ कॉन्क्रीट इस रिलेशनशिप में होगा नहीं। और शायद इसीलिए यहाँ पर 5 ऑफ कॉइन्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप इस रिलेशनशिप को कहीं ख़त्म करना चाह रहे हैं। देखिए ख़त्म करना is actually not the right word, लेकिन कहीं एंड जून में या जून मंथ में अपनी तरफ से आप कहीं दरवाज़ा बंद कर रहे हैं, कहीं पार्टनर को इग्नोर कर रहे हैं, उनको अपनी एक्टिविटीज़ में, अपनी चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप अपने पार्टनर को ब्लॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, या फिर ब्लॉक करना चाह रहे हैं, या धीरे धीरे करके इस रिलेशनशिप से निकलना चाह रहे हैं। कुछ के लिए देखिए ये भी हो सकता है कि रिलेशनशिप से निकलना नहीं चाह रहे हैं, पर फॉर टाइम बीइंग, मतलब टेम्परेरीली आपको ऐसे लग रहा है कि विड्रॉ करो और पार्टनर को बहुत ज़्यादा अपनी चीज़ों में इन्वॉल्व मत करो, इंक्लूड मत करो, थोड़ा सा अपने ऊपर फोकस करो, थोड़ा सा अपने आप को प्रायोरिटाइज करो। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहते हुए दिख रही हैं। देखिए 5 ऑफ कॉइन्स का कार्ड कहीं रिजेक्शन की बात करता है, कहीं ब्लॉक करने की बात करता है। अब कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है ये आपकी तरफ से पार्टनर के लिए रह रहा है, जैसे कि अभी मैंने बताया। कुछ के लिए हो सकता है पार्टनर की तरफ से आप ऐसा महसूस कर रहे हैं कि पार्टनर आपको इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। और कहीं देखिए जो भी हो रहा हो, नेगेटिव थॉट्स अबाउट you का कार्ड कहता है कि बहुत आपके मन में पार्टनर को लेकर एक नेगेटिव एनर्जी रह रही है, बहुत नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं और हो सकता है इसीलिए भी आप किसी भी लेवल पे उनको ब्लॉक कर रहे हैं। कभी कभी होता है ना, फिर से मैं कहूँगी सोशल मीडिया पे हम ब्लॉक कर देते हैं, कभी कभी होता है कि हम धीरे धीरे उनको अवॉइड करना शुरू कर देते हैं, इग्नोर करना शुरू कर देते हैं, अपनी चीज़ों में इंक्लूड करना बंद कर देते हैं।
तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज आपकी तरफ से रहती हुई दिख रही हैं। अब पार्टनर के लिए देखें तो देखिए सबसे पहला कार्ड है 8 ऑफ कप्स रिवर्स, और ये कार्ड दो चीज़ें कहता है। या तो आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को छोड़कर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, और यहाँ पे 8 ऑफ कप्स का कार्ड कहता है नहीं बढ़ पा रहे हैं। फिर से आपको क्लियर कर दूं, कुछ Sagittarius के पार्टनर के लिए हो सकता है कि आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को छोड़कर आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन नहीं बढ़ पा रहे हैं, और अगर आपके रिलेशनशिप में पीछे कुछ इश्यूज रह रहे थे, मसले रह रहे थे, एक डिस्टेंस आया था, तो आपके पार्टनर वापस इस रिलेशनशिप में आना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए डीपर लेवल के लिए शेडी का कार्ड कहता है कि बहुत क्लियर नहीं है चीज़ों को लेकर, उनके मोटिव्स, उनके इंटेंशंस बहुत क्लियर नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। अगेन देखिए शेडी को आप खुद ही समझ सकते हैं कि जैसे जो भी कह रहे हैं उसका मतलब कुछ और है, या फिर जो कह रहे हैं उसको वो मीन नहीं कर रहे हैं और जो वाकई में वो चाहते हैं उसको कह नहीं रहे हैं। तो कहीं उनके मोटिव्स, इंटेंशंस इतने ठीक नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। और जगलिंग का कार्ड इस चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है, in and out, up and down वाली उनकी एनर्जीज रह रही हैं। कहीं ठोस तरीके से अपनी बात को नहीं रख रहे हैं, स्टैंड नहीं ले रहे हैं रिलेशनशिप के लिए, कभी हाँ कहते हैं कभी ना कहते हैं, कभी इस रिलेशनशिप में आ जाते हैं कभी विड्रॉ करते हैं, तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए ये एनर्जीज एक्चुअली में टॉक्सिक होती हैं, क्योंकि अगर सामने वाला आपके साथ बैठ के अपनी प्रॉब्लम बता के ना कहता है, मतलब कि कहता है कि वो रिलेशनशिप को फर्दर नहीं लेकर जा सकता है, ये बहुत एक अच्छी बात होती है। हमें तकलीफ़ होती है, बुरा लगता है, but at the same time हमारे को कहीं क्लोजर मिलता है, एक एक्सेप्टेंस आती है और हम आगे बढ़ पाते हैं। लेकिन जब कोई इंसान ना आ रहा है ना जा रहा है तो वो बहुत ज़्यादा हमें परेशान करती है सिचुएशन। और आपके पार्टनर की ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और यहाँ पे 9 ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि कहीं वो भी बहुत एग्जॉस्टेड फील कर रहे हैं, वो भी काफ़ी हर्ट और किसी चीज़ को लेकर थोड़े से परेशान हो रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए नहीं गिव अप कर रहे हैं। यानी कि सामने से आपको ऐसे लगेगा कि नहीं ये तो कितनी हिम्मत जुटा रहे हैं, ये तो रिलेशनशिप में गिव अप नहीं कर रहे हैं, ये तो सब प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन के लिए देखिए शेडी एंड जगलिंग दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि उनके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक नहीं हैं, कहीं वो बहुत क्लियर नहीं है अपनी चीज़ों को लेकर, कहीं बहुत स्ट्रांगली स्टैंड नहीं ले रहे हैं। एंड जून एंड के लिए डेविल का कार्ड कहता है कि थोड़े से कंट्रोलिंग हो सकते हैं, डोमिनेटिंग हो सकते हैं, काफ़ी उनकी ऑब्सेसिव पॉजेसिव वाली एनर्जीज अगेन मैं कहूँगी जून एंड में रहती हुई दिख रही हैं। अब देखते हैं Sagittarius की जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जून स्टार्टिंग के लिए Knight of Swords reverse and quickies के कार्ड कहते हैं आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक थोड़े से या फिर काफ़ी इंपल्सिव हो रहे हैं, जल्दबाजी कर रहे हैं, ब्लंट और स्ट्रेट फॉरवर्ड कम्युनिकेशन रहता हुआ दिख रहा है।
और कुछ के लिए हो सकता है आप दोनों में से कोई एक या आप दोनों ही मूव ऑन करना चाह रहे हैं लेकिन मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं। अगर इस टाइम पीरियड पे आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल कर रहे हैं तो ट्रैवल से रिलेटेड इश्यूज रह सकते हैं, मसले रह सकते हैं। और देखिए थोड़ा सा क्विकीज़ का कार्ड कहता है बहुत जल्दबाजी में कुछ चीज़ें हो रही हैं या कर रहे हैं या फिर चाह रहे हैं। और कहीं देखिए मिड जून से लेकर एंड जून तक एक पैसिव सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। किंग ऑफ कॉइन्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक होके आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चीज़ों को डील कर रहे हैं। कहीं स्टेबिलिटी, कमिटमेंट काफ़ी अहम रहती हुई दिख रही है, या फिर अपने प्रोफेशनल फ्रंट, अपने करियर, फाइनेंसेस पे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए स्टॉकर का कार्ड कहता है एक दूसरे को स्टॉक कर रहे हैं, एक दूसरे पे पूरी नज़र रखी हुई है, एक दूसरे की हर चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी एंड जून के लिए Seven of Swords reverse and need a break के कार्ड्स कहते हैं आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है कि भाई चीज़ें फेयर नहीं हो रही हैं। और मैंने यहाँ पे अभी आपको बहुत क्लियरली बताया कि आपके पार्टनर के इंटेंशंस, मोटिव्स नहीं ठीक लग रहे हैं, तो एक चीटिंग वाली भी एनर्जी आप दोनों या फिर Sagittarius आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे फिर से देखिए सेवन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है चुपचाप बिना बताए चोरी छुपे आप दोनों में से कोई एक इस रिलेशनशिप से आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। अगेन देखिए ये कार्ड चीटिंग की बात करता है तो मैं ये नहीं कहूँगी कि चीटिंग लिटरली हो रही है या फिर थर्ड पार्टी की वजह से हो रही है। जब सामने वाला अपफ्रंट होकर चीज़ों को नहीं डील करता, बहुत क्लियरली अपनी फीलिंग्स को नहीं कम्युनिकेट करता, कहीं ट्रांसपेरेंसी नहीं रखता, तो ये भी चीटिंग होती है। तो इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। थोड़ा सा मैनिपुलेट करता है तो ये भी चीटिंग होती है। तो इस तरीके की एनर्जीज अगेन मैं कहूँगी रहती हुई दिख रही हैं। और कहीं एस्केप करना चाह रहे हैं, चुपचाप बिना बताए कुछ चीज़ें कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं। और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज नीड अ ब्रेक का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक थोड़ा सा ब्रेक लेना चाह रहे हैं, पॉज लेना चाह रहे हैं। अब देखिए मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि ब्रेकअप हो रहा है, सबका रिलेशनशिप डिफरेंट लेवल पे है, डिफरेंट एनर्जीज तो खैर सेम ही रहेंगी, लेकिन सिचुएशन सर्कमस्टांसेस डिफर कर सकती हैं। बट यस, अगर आपके रिलेशनशिप में बहुत इश्यूज, बहुत मसले बहुत टाइम से चल रहे हैं तो एंड जून में ब्रेकअप होने के चांसेस हैं। और अगर रिलेशनशिप ठीक ठाक चल रहा है तो जून मंथ में इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं और एंड जून में आप दोनों ही थोड़ा सा विड्रॉ कर सकते हैं, बैक सीट ले सकते हैं, थोड़ा सा पॉज ले सकते हैं। और कहीं देखिए फिर से कहूँगी इंटेंशंस, मोटिव्स आपके पार्टनर के खासकर नहीं ठीक रहते हुए दिख रहे हैं और ये चीज़ एक मुद्दा बन सकती है, ये चीज़ कहीं एक इशू रह सकती है जिसकी वजह से छोटा मोटा अगेन मैं कहूँगी इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए जून 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।